हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका। आज हम सिंपल ब्रेड पकौड़ा बनाएंगे, बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। मैंने अंदर में इसमें स्टफिंग किया है जिससे कि इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। चलिए बनाते हैं इस मज़ेदार रेसिपी।
Pakoda बनाने के लिए सबसे पहले बेसन घोल लेंगे। बेसन में डालेंगे एक चौथाई चम्मच मिर्ची का, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और यहाँ पर एक चौथाई चम्मच नमक डाल दें। यहीं पर कटा हुआ धनिया का पत्ता डाल दें और थोड़ा सा पानी डाल के इसका घोल तैयार करेंगे।
तो घोल का कंसिस्टेंसी आप ध्यान से देखिएगा, Pakoda बनाने में ना ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है। तो यहाँ पर दो बार पानी डालेंगे, एक साथ पानी नहीं डालेंगे। दो से तीन बार धीरे धीरे पानी डालें और इसको अच्छे से मिलाते रहें। बेसन में लम्स नहीं रहना चाहिए और जो हमारा घोल है वो ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ठीक भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको स्पून से इसको दिखाती हूँ, उससे आपको सही से समझ में आ जाएगा। ऐसे जब पीछे से उठाएंगे ना तो इसका बेसन का जो कोट है वो इस तरीके से आएगा, स्पून से गिरेगा नहीं। इसका मतलब है कि हमारा जो बेसन है वो बिल्कुल कंसिस्टेंसी सही है उसका। तो बस इतना ही पानी डालना है आपको, इसको अच्छे से मिला लेना है। तो तब तक ये इधर साइड में इसको रख देंगे, ये फूलते रहेगा। तब तक अगली तैयारी करते हैं। तो आलू लेंगे, यहाँ पर मैंने चार उबला हुआ आलू लिया है। आलू को पहले से उबाल के ठंडा कर लिया है। इसके बाद इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर चीज़ डाला है, चीज़ ऑप्शनल है। मिर्ची पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर हल्दी पाउडर डालेंगे और यहीं पर नमक डाल दें एक चौथाई चम्मच। और यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। चाट मसाले के बिना भी आप बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा चाट मसाला डालने से ना इसका स्वाद बहुत बढ़िया हो जाता है। दो से तीन हरी मिर्च को छोटे टुकड़ों में काट के यहाँ पर डाल देंगे। हरी मिर्च अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं इसका, अपने ऊपर, आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद यहीं पर कटा हुआ धनिया डालेंगे। धनिया के पत्ते को भी छोटे टुकड़े में काट के डाल दें, स्वाद भी बढ़ता है और देखने में भी अच्छा लगता है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको आप इस तरीके से मिलाएं कि आलू का जो गांठ है वो इसमें नहीं रहना चाहिए, तो इसको ठीक से मिला लें। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है। अब चलते हैं हम अगली तैयारी में। तो इसको भी मैं साइड में रख दूँगी। और यहाँ पर मैंने पहले से धनिया की चटनी पीस के रखा है और ये टोमेटो सॉस है, ये मैंने घर में नहीं बनाया है, ये बाहर का है। ये दोनों चीज़ें यहाँ पर तैयार है। आलू का मिक्सचर हमारा तैयार है और हमने बेसन को पहले से घोल के रखा है। तो इतना चीज़ हमारा तैयार है। अब फाइनल ब्रेड पकौड़ा बनाने की तरफ चलते हैं। तो ब्रेड लेंगे और एक ब्रेड पर हम धनिए का चटनी लगाएंगे, मतलब दो पीस लें, एक पर तीखा वाला चटनी लगाएं और एक पर मीठा वाला चटनी लगाएं। इससे आपका जो ब्रेड है जब आप Pakoda खाएंगे ना तो उसमें तीखा मीठा दोनों का स्वाद आएगा। तो इस तरीके से एक पर मीठा एक पर तीखा लगा लिए हैं। अब हमने जो आलू का मिक्सचर बना के रखा है उसको ब्रेड के ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो इस तरीके से हाथ में लेके पहले उसका शेप बना लें, उसके बाद ऐसे ब्रेड के ऊपर रखें, उसको अच्छे से सेट करें और उसके बाद दूसरा वाला जो ब्रेड का पीस है वो उठा के उसके ऊपर रख दें इस तरीके से। फिर इसको हाथ से दबाएंगे और इसको ऐसे बीच से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा एक ब्रेड पकौड़ा बन के तैयार है सैंडविच का शेप में। इसी तरह से सभी पकौड़े को बना लेंगे। चटनी लगाना है, उसके ऊपर आलू लगाना है और दूसरे वाले को उसके ऊपर से रख के हल्का सा दबाना है और उसको बीच से कट कर लेना है इस तरीके से। यहाँ पर हमने सभी सैंडविच बना के तैयार कर लिए हैं। दूसरी साइड हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक सैंडविच के पीसेस को ऐसे उठाएँगे और इसको ऐसे जो हमने बेसन का घोल बना के रखा है उसमें डीप करेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से डालना है और दोनों साइड से अच्छे से बेसन से इसको कोट करना है, बेसन में लपेट लेना है। उसके बाद सीधे कढ़ाई में डाल देना है जो हमने तेल गर्म होने के लिए रखा है उसमें। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब आप इसको फ्राई कर रहे हैं तो तेल को ठीक से गर्म होने दें। तेल अगर ठंडा रहेगा या तेल कम गर्म रहेगा ना तो तेल ज़्यादा सोख लेगा ब्रेड, इसलिए तेल को ठीक से गर्म करना है। हमारा पकौड़ा इससे ज़्यादा तेल नहीं सोखेगा। तो यहाँ पर इसको एक डेढ़ मिनट बाद पलट देंगे और इसी तरीके से दोनों साइड से अच्छे से कलर चेंज होने तक इसको क्रिस्पी करके सेक लेंगे। बहुत आसान है इसको फ्राई करने में, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, अपने आप पक जाता है, अंदर से तो पका हुआ ही रहता है। बेसन को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इस तरीके से सभी ब्रेड को अच्छे से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद इसको आप चाहे आलू का भी फ्राई कर सकते हैं। सिर्फ ब्रेड में आपको चटनी लगा लेना है, दो पीस को एक साथ करके बेसन में उसको लपेट के उसको फ्राई कर सकते हैं। वो भी बहुत स्वादिष्ट पकौड़ा बनता है। आप एक बार उस तरीके से भी ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर जो छोटा वाला पार्ट होता है ना, ये जो गिर जाता है, इसको निकाल देंगे, नहीं तो ये साइड में जलने लगता है। और इसी तरीके से मैंने सभी ब्रेड को अच्छे से सेक लिया। जब इसको आप कढ़ाई से बाहर निकालते हैं तो इसे साइड करके निकाल लें, इससे इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो नीचे निकल जाएगा। तो यहाँ पर हमारा सभी पकौड़े बन के तैयार है। इसी तरीके से मैंने सभी पकौड़े को अच्छे से तल लिया है। इसको आप चटनी या सॉस के साथ सर्व करें। अगर आपको मेरा बनाने का तरीका पसंद आता है, मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।